Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम जानने वाले हैं poco m3 Pro के बारे में। अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आता है या वाईफाई Bluetooth GPS work नहीं करता है तो ये वीडियो उसी के लिए। तो सबसे पहले हम टॉपिक लेते हैं नेटवर्क। अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, तो ये हमारा हो गया है 5G सेक्शन। ये वाला जो दिख रहा है अभी लेटेस्ट में 5G सेक्शन आया है, 5G। तो हमें अभी तो 5G सेक्शन जो है उस पर जो 5G सिम है अभी तो उतने खास हर जगह हर एरिया में एक्टिवेट नहीं हुए, तो हमें अभी तो 4G बैंड पे ही काम करना पड़ेगा। तो ये 5G बैंड है, आप इसको कृपया करके छेड़े ना। तो अभी हमारी एक आ जाती है ये बेसबैंड आईसी और दूसरी आ जाती है हमारी 4G network IC। तो ज़्यादातर प्रॉब्लम जो आएगा गाइस तो हमारा ये 4G बैंड आईसी से ही आएगा। तो आप इसको फ्लक्स लगा के हिट मार देंगे अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है तो 101% मैं गारंटी देता हूँ आपका नेटवर्क आएगा। या तो आप हिट मारने से आ जाएगा या तो आप चेंज कर दो, दोनों में से आपका 4G network 101% आ जाएगा। तो आप यही आईसी को छेड़े, बाकी कोई और दूसरी आईसी को ना छेड़े। तो देख लीजिए, इन्होंने तो ये आईसी के बारे में बताया भी नहीं है, 5G के बारे में ही बताया है पूरा। तो ये कुछ इस तरीके का एंटीना है, तो ये आप ये एंटीना भी चेक कर सकते हैं आप। ये यहाँ से इसके थ्रू ये पीएफओ के थ्रू आ रहे हैं। तो हमें यहाँ नहीं छेड़ना है, हमें छेड़ना है मेन कहाँ छेड़ना है, यहीं पे छेड़ना है 4G बैंड पे। तो चलिए अभी आ जाते हैं हम GPS Wi-Fi Bluetooth section पे। आप एक बार ये प्रॉपर देख लीजिए, आपको कुछ समझ में आ रहा होगा। तो डायग्राम इस तरीके का है, ये एंटीना है हमारा और ये कुछ वीसीसी वोल्टेज वगैरह सब जगह गए हुए हैं। तो अब आ जाते हैं हम वाईफाई ब्लूटूथ और जीपीएस पे। तो ये अब आ गए हम वाईफाई Bluetooth GPS पे। तो देख लीजिए जीपीएस एंटीना ये है हमारा और ये हमारी वाईफाई Bluetooth जीपीएस की आईसी है और इसे सीपीयू से भी एक सिग्नल मिल रहा है और एक सिग्नल मिल रहा है, तीन सप्लाई जा रहे हैं पावर में, सॉरी, और ये दो एंटीने हैं, ठीक है। तो एंटीना एक ही दिया है इन्होंने वाईफाई Bluetooth जीपीएस को, नहीं नहीं एक ही दिया है, हाँ एक ही एंटीना दिया हुआ है वाईफाई Bluetooth जीपीएस को। तो ये एंटीना हमारा एक ही काम कर रहा है, तीनों चीज़ें एक ही एंटीना में हो रही है। तो इस तरीके के कनेक्शन है, आप देख लीजिए। अगर आप वीडियो में नए हैं तो आप हमारा चैनल Subscribe नहीं किए होंगे तो चैनल जल्द से जल्द Subscribe कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए। तो चलिए अब मिलेंगे आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.